इन 1980s एंड 90s में Walkman बहुत पॉपुलर हुआ करते थे। उस ज़माने में एक स्टाइल सिंबल होने के साथ साथ हर एक म्यूज़िक लवर, प्रोफेशनल आर्टिस्ट और यंगस्टर्स की पहली चॉइस हुआ करते थे। अगर आपको Walkman नहीं पता है कि क्या होते हैं तो मैं बता दूँ, ये एक portable music device होता है जिसमें हम cassette लगा के गाने सुन सकते हैं। Walkman मार्केट में आने के बाद से ही म्यूज़िक सुनने का पूरा नज़रिया बदल के रख दिया। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Walkman यानी एक portable music player कैसे काम करता है। Walkman को समझने के लिए सबसे पहले cassette को समझ लेते हैं। This is a simple analogue cassette tape जिसको Walkman के अंदर लगा के गाने सुन सकते हैं। Cassette में बेसिकली एक प्लास्टिक का tape होता है जिसमें एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल फेरिक ऑक्साइड की कोटिंग की जाती है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल मीन्स ऐसा मटेरियल जो मैग्नेटिक फील्ड में आने से मैग्नेटाइज हो जाता हो। तो ऐसे ही tape पे लगा हुआ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल फेरिक ऑक्साइड गानों को रिकॉर्ड कर लेता है। इस प्रोसेस में थोड़ा ध्यान देते हैं। This is an iron core जिसमें गैप है। अगर हम आयरन कोर में करंट पास करेंगे तब गैप के बीच में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होने लगेगी और तब हम किसी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को इस मैग्नेटिक फील्ड में लाएं तब वो मैग्नेटाइज होने लगेगा। तो कुछ इसी प्रिंसिपल का यूज करके cassette के tape में सॉन्ग रिकॉर्ड किए जाते हैं। रिकॉर्डिंग के टाइम सॉन्ग को करंट में चेंज करके रिकॉर्डिंग हेड यानी आयरन कोर में भेजा जाता है और उसी सेम टाइम एक ब्लैंक tape को आयरन कोर के ऊपर से निकाला जाता है। सॉन्ग के करंट सिग्नल एक स्पेसिफिक पैटर्न में पास किए जाते हैं जिसकी वजह से tape भी उसी पैटर्न में ही मैग्नेटाइज होता है। तो ऐसे गाने cassette के tape में रिकॉर्ड किए जाते हैं। Walkman एक बहुत ही सोफिस्टिकेटेड device होता है जो बहुत सारे छोटे छोटे पार्ट से मिलकर बनता है। इन पार्ट्स की वजह से हम cassette से गाने सुन सकते हैं और उनको fast forward एंड reverse कर सकते हैं। चलो देखते हैं कि Walkman काम कैसे करता है। गाने सुनने के लिए जब हम cassette को Walkman में लगाते हैं तब cassette Walkman के अंदर इन दो पुलिस में फंस जाती है। फिर Walkman cassette के अंदर लगे हुए tape को घुमा के हमको सॉन्ग सुना देता है। इन दोनों पुलिस को supply pulley and take up pulley बोलते हैं। नॉर्मली play करते टाइम tape सप्लाई पुली से निकल के टेकअप पुली पे जाता है और इन दोनों के बीच में ही Walkman tape से सॉन्ग लेके हमको सुना देता है। सप्लाई पुली मोटर से डायरेक्टली कनेक्टेड होने की वजह से बहुत ही स्टडी रेट पे घूमता रहता है, that is 1.8 inches पर सेकेंड। इन दोनों पुलिस के साथ साथ Walkman में और भी पार्ट्स होते हैं जो सॉन्ग सुनने में हेल्प करते हैं। Play button प्रेस करते ही tape सप्लाई पुली से निकल के टेकअप पुली पे वाइंड होने लगता है। इन दोनों पुली के बीच में play हेड लगा हुआ रहता है जिसका काम tape को रीड करना होता है। थोड़ा play हेड पे ध्यान देते हैं कि ये काम कैसे करता है। वीडियो के स्टार्ट में Walkman के बेसिक प्रिंसिपल में मैंने बताया था कि कैसे इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके tape को मैग्नेटाइज किया जाता है और सॉन्ग को रिकॉर्ड किया जाता है। तो इस वक्त सॉन्ग को play करने के लिए उस प्रोसेस का उल्टा किया जाता है। Play हेड के अंदर same iron core with a gap होता है जो सेम प्रिंसिपल पे काम करता है। तो जब मैग्नेटाइज tape आयरन कोर के ऊपर से निकलता है तब tape का मैग्नेटिक पार्ट आयरन कोर पे करंट प्रोड्यूस करता है। नोटिस करना कि पहले हम आयरन कोर में इलेक्ट्रिसिटी पास करके tape को मैग्नेटाइज कर रहे थे और यहाँ मैग्नेटाइज tape का यूज करके आयरन कोर में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं। फिर Walkman इस इलेक्ट्रिसिटी को आगे एम्पलीफाइड करके सॉन्ग में कन्वर्ट कर देता है और हमको गाने सुनाई देने लगते हैं।
Walkman के अंदर tape एकदम स्ट्रेट और टाइट होनी चाहिए ताकि tape को अच्छी तरह रीड किया जा सके। इसके लिए tape Walkman के अंदर पिंच रोलर और कैप्स्टन असेंबली के बीच से निकलता है। कैप्स्टन एक रॉड की तरह पार्ट होता है जो मोटर से एक बेड से कनेक्टेड होकर मोटर की स्पीड पे घूमता रहता है और पिंच रोलर एक रोलर होता है जो tape पे प्रेशर बनाए रखता है। अगर पिंच रोलर ज़्यादा प्रेशर लगाएगा, उससे tape स्लो मूव करेगा और सॉन्ग हमको स्लो सुनाई देगा। और अगर रोलर कम प्रेशर लगाए, उससे tape ज़्यादा तेज़ी से घूमेगा और सॉन्ग हमको fast सुनाई देगा। चलो देखते हैं कि Walkman fast forward और reverse कैसे करता है। Supply pulley and take up pulley के बीच में दो रोलर होते हैं, fast forward idler and reverse idler, जो कि fast forward and reverse करने में हेल्प करते हैं। नॉर्मल mode में जब सॉन्ग नॉर्मली play होता रहता है, तब ये रोलर सारे पार्ट से डिस्कनेक्टेड होते हैं और गाना नॉर्मली बजता रहता है। और फिर fast forward button press करते ही fast forward roller supply pulley से कनेक्ट होकर उसकी स्पीड बढ़ा देता है, जिससे tape और भी तेज़ी से टेकअप पुली की तरफ आने लगता है और गाना fast forward हो जाता है। नाउ अब सॉन्ग को reverse करने के लिए tape को उल्टी डायरेक्शन में घुमाने की ज़रूरत है। इसको करने के लिए एक एक्स्ट्रा रोलर का यूज़ करते हैं, जिसको reverse आइडलर बोलते हैं। Now reverse करने के लिए reverse बटन दबाते ही reverse रोलर सप्लाई पुली से कनेक्ट हो जाता है और उसकी उल्टी डायरेक्शन में घूमने लगता है। नाउ अब tape को अपोजिट डायरेक्शन में घुमाने के लिए fast forward roller reverse roller से कनेक्ट हो जाता है। नाउ इन दोनों fast forward and reverse rotation के कॉम्बिनेशन से सप्लाई पुली अपोजिट डायरेक्शन में घूमने लगती है, जिससे tape reverse होने लगता है। इस पार्ट को थोड़ा ध्यान से समझते हैं। Fast forward रोलर जो कि tape की डायरेक्शन में घूम रहा है, वो reverse रोलर से कनेक्ट होते ही उसको घुमाने लगता है। नोटिस करना, reverse रोलर fast forward के अपोजिट डायरेक्शन में घूम रहा है। फिर ये दोनों रोलर आगे जाके सप्लाई पुली से कनेक्ट हो जाते हैं और tape reverse होने लगता है। कुछ ऐसे Walkman एक ही मोटर का यूज़ करके fast forward and reverse करता है।